आज हम आपके सामने लाने जा रहे हैं 14 अगस्त की रात का वो सच जिसे हर भारतिय जानना चाहेगा वह रात जिसने हिंदुस्तान का इतिहास, भूगोल, भविश्य और सोच को बदल दिया इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें वो रात थी आजादी की रात दिल्ली में 14 अगस्त की शाम से ही जोरदार बारिश हो रही थी रात 9 बजते-बजते रायसीना हिल्स पर करीब 5 लाख लोगों का हुजूम जमा हुआ था बारिश अब भी जारी थी रात को करीब 10 बजे सरदार पटेल, जवाहरलाल नहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और माउंट बेटन वायस्राय हाउस पहुँचे 14 अगस्त 1947 की रात, बारह बजने में कुछ ही मिनट बाकी थे तब पंडित जवाहरलाल नहरू ने दो लाइने कहकर अपना प्रवचन शुरू किया कहते ही मिनटों में 12 बजे और 15 अगस्त का दिन भारत के लिए खुशियां लेकर आया 190 सालों बाद, बिटिश हुकूमत से देश स्वतंत्र हुआ था लेकिन इन खुशियों के साथ उतना ही गम था क्योंकि भारत ने अपना 3,46,738 स्क्वेर किलोमीटर का पूरा विस्तार और करीब 8 करोड 15 लाख लोग एक ही रात में गवा दिये थे देश दो टुकडों में विभाजित हुआ था हिंदुस्तान और पाकिस्तान हिंदुस्तान यूही आजाद नहीं हुआ 15 अगस्त के बहुत पहले ही बिटिश हुकूमत का अंत शुरू हो गया था महात्मा गांधी के जन आंदोलन से देश में नई क्रांति की शुरूआत हुई थी और सुभाष चंद्रबोज की आजाद हिंद फौज ने अंग्रेजों का जीना दुश्वार कर रखा था उपर से दूसरे विश्वयुद्ध के बाद बिटिश सरकार में इतना दम नहीं था कि वो हिंदुस्तान पर अब शासन चला सके इसलिए माउंट बेटन को भारत का आखिरी वाइसरोय बनाया गया था ताकि देश को आधिकारिक तरीके से स्वतंतरता दी जा सके अंग्रेजों ने भारत को शुरुआत में 3 जून 1948 के दिन स्वतंतर घोशित करने का निर्णय लिया था लेकिन मुहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान नामक अलग मुल्क बनाने की ठान ली थी जिसके चलते देश में कई जगह पर सामप्रदाइक हिंसा शुरू हो गई भारतिय जनता पार्टी परिस्थिती को देख अंग्रेज भारत के हो सके इतना जल्दी स्वतंतर राष्ट्र घोशित कर देना चाहते थे क्योंकि अंग्रेजों को भी भारत को आखिरकार एक टुकडे में नहीं लेकिन दो टुकडे में विभाजित करना था स्वतंतरता के लिए 15 अगस्त दिन ही क्यों चुना गया तो इसमें ऐसा है कि सिर्फ हम भारतिय ही शुभ और अशुभ को नहीं मानते थे बलकि अंग्रेज भी उतना ही मानते थे माउंट पेटन मानता था कि 15 अगस्त का दिन शुभ है क्योंकि 15 अगस्त 1945 के दिन ही जापान ने शरणागती स्वीकारी थी और इसके ओन फिशर हस्ताक्षर दो अक्तूबर को हुए थे इसलिए वेटन के अनुसार 15 अगस्त का दिन मित्र राष्ट्रों के लिए शुभ था अब सवाल उठता है कि फिर रात 12 बजे के वक्त को ही क्यों चुना गया तो इसके लिए भारतिय जोतिशियों का मानना था कि वो वक्त देश की स्वतंतरता के लिए शुभ है और यह भी तय किया गया था कि पंडित जवाहरलाल नहरू को अपनी स्पीच रात 12 बजे से पहले ही समाप्त कर देनी है और रात 12 बजे शंकनाद के साथ भारतिय लोकतंतर की शुरुआत होगी ठीक वैसा ही हुआ 15 अगस्त की सुभ़ आठ बज कर 30 मिनट पर पंडित नहरू और उनके कैबिनेट ने पद और गोपनियता की शपत ली रात के लगातार बारिश के बाद सुभह आसमान बिलकुल साफ था लोग बेसबरी से इंतजार कर रहे थे आजाद भारत के तिरंगे को लहराते हुए अपनी आँखों से देखने का देश के तिरंगे को सबसे पहले जवाहर लाल नहरू ने रात को बारह बजे ही पारलियामेंट सेंट्रल हॉल में लहराया था और दूसरी बार सुभह आठ बज कर 30 मिनट पर भव्य राष्ट्र ध्वज को जनता के सामने ब्रिटिश राष्ट्र ध्वज को उतार कर लाल किले की प्राचीर से जणडा फहराया गया था देशवासियों की आँखों में खुशी के आंसू थे लेकिन आजादी के बाद 15 अगस्त के दिन ही एक साथ अंग्रेजों ने भारत देश को नहीं छोड़ा आजाद भारत के कुछ आला अफसर भी कुछ समय तक अंग्रेज ही रहे 1500 ब्रिटिश सैनिकों की पहली टीम 17 अगस्त 1947 के दिन अपने देश रवाना हुई तो आखिरी टीम 27 अगस्त 1948 के दिन निकली दोस्तों ताज्जुब की बात ये है कि लुटेरे अंग्रेज हमारे देश के अतिति बन कर आये हो उस तरह से उन्हें विदा किया गया उनकी आखरी फौज ने जब मुंबई के बंदरगाह से विदाई ली तब जोर्ज पंचम को विदाई देने वाला गीत बैंड बाजा के साथ बजाया गया आजादी से एक सौनब्बे साल पहले भी अमीर चंद्र और मीर जाफर ने रॉबर्ट क्लाइव का ऐसे ही सम्मान के साथ स्वागत किया था और फिर क्या हुआ प्लासी का युद्ध और एक सौनब्बे साल की प्रतंत्रता फिर भी हम भारतिय नहीं सुधरे अतिथी देवो भवा के सूत्र को हमने आज भी नहीं छोड़ा फिर वो अतिथी हो वो कोई देव तुल्ले हो या हमें लूटने आया हो आज के लिए इतना ही आपकी आखरी जिम्मेदारी इस वीडियो को लायक करके शेयर करने की है इसे ज्यादा से ज्यादा मित्रों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके